सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। R.D.SHarma 11th class exercise 12.2 Mathematical Induction का फिफ्थ क्वेश्चन ये है, ठीक है। Mathematical Induction का इंट्रो आपको मालूम है कि कैसे क्वेश्चन लगाए जाते हैं, इसलिए हम इंट्रो में नहीं जाते हैं। ये एक सीरीज है 1 plus 3 plus 5 up to two n minus one, इसको प्रूव करना है कि एन स्क्वायर के बराबर है, ठीक है। क्या तरीका होता है, हमने कहा था कि भाई ये सीरीज आप प्रूफ करने का तरीका तो ये भाई अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है, समांतर श्रेणी है, इसको सिंपली प्रूफ कर दो। दूसरा तरीका ये होता है कि इसको वेरीफाई करते हैं। वेरीफाई करने का तरीका क्या है, स्टेप 1 हम क्या करते हैं, for n is equal to 1 हम देखते हैं कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड इक्वल होना चाहिए, ठीक है। तो जब लेफ्ट हैंड साइड की वैल्यू निकालेंगे तो बहुत लोग एन को 1 यहाँ रखवाते हैं, आपको यहाँ नहीं रखना है। 1 मतलब एक स्टेप, 2 मतलब दो स्टेप, 3 मतलब 3 स्टेप। तो लेफ्ट हैंड साइड की वैल्यू क्या आएगी, 1, और राइट हैंड साइड की वैल्यू क्या आएगी, यहाँ 1 रखोगे तो 1 स्क्वायर 1। तो आपने क्या देखा कि L H S is equal to R H S. So given statement या गिवन एक्सपेंशन एक्सप्रेशन या given series, so given statement is true, statement is true for n is equal to 1। यानी 1 के लिए हमने चेक कर लिया कि ये फार्मूला एक्चुअल सही है। कारण है ना कि भाई सीरीज जानने के लिए हमने तो एक सीरीज मालूम है, सब ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है, ऐसी बहुत सारी सीरीज होती है ना, logarithmic series, exponential series, binomial series, कितनी सीरीज हम लिखेंगे। तो हम प्रूफ करने के बजाय चेक कर रहे हैं ये फॉर्मूला सही है कि नहीं सही है। स्टेप 2 में हम क्या करते हैं, स्टेप 2 में हम ये मान लेते हैं कि ये कोई एक जनरल वैल्यू के है, उसके लिए सही है। मान लेते हैं कि let it is true, let it is true for n is equal to k। तो इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, 1 plus 3 plus 5 up to two k minus one is equal to k square. ये हम मान के चल रहे हैं सही है। अब इसने चेक नहीं किया, ये जो के है ना, इसने चेक नहीं किया गाड़ी को, इसने ऐसे ही गाड़ी को पार होने दिया, बोले ठीक है <laughs> लाओ तुम सही हो जाओ। इसके बाद हम खड़े हुए थे के प्लस वन के लिए, हमने इनको फ़ोन किया, इनकी इंफॉर्मेशन के हिसाब से हम फिर इसको चेक करेंगे। तो नेक्स्ट स्टेप जो मेन टेक्निकल स्टेप होता है, स्टेप 3 होता है, for n is equal to k, k plus one, k के जस्ट बाद का number, n is equal to k plus one. तरीका क्या होता है कि मैं यहाँ n को k प्लस वन लिखूंगा, इनकी इंफॉर्मेशन लूंगा, इनकी, इनका यूज़ करूंगा और यूज़ करके हम इसको देखेंगे कि ये सही है या नहीं है। देखो तरीका क्या है, कुछ टीचर n को k प्लस वन दोनों साइड रख देते हैं, वो भी सही है, रख सकते हो। हम लेफ्ट हैंड साइड ले रहे हैं, n को k प्लस वन लिखेंगे और राइट हैंड साइड अपने आप आना चाहिए। Taking L H S of equation 1, Taking L H S of equation 1, n को k प्लस वन लिखना है तो ये क्या आएगा, 1 आएगा प्लस 3 आएगा प्लस 5 आएगा। अच्छा, अगर मैं यहाँ n को k प्लस वन रख दूंगा तो ये बन क्या जाएगा, ये बन जाएगा टू के प्लस वन माइनस वन, ब्रैकेट खोलोगे तो ये बन जाएगा टू के प्लस वन, है ना। और इसके पहले क्या आएगा, देखो इधर से बढ़ रहे हो तो दो दो नंबर बढ़ रहे हैं ना, उधर से आओगे तो दो दो नंबर माइनस हो जाएंगे, तो उसमें दो माइनस करोगे तो नंबर आएगा टू के माइनस वन, ठीक है। अब देखो यहां से लेकर के यहां तक देखो, एक्चुअली इसके पहले नंबर अल्टीमेटली यही आना है, लेकिन आप डायरेक्ट इसको देख के ना लिखो, वहां से निकाल के लिखो, जिससे ये हो जाएगा। अगर कोई गलती हो रही तो उसको आप करेक्ट कर सकते हैं। इस इक्वेशन को यूज कर दो, यूजिंग इक्वेशन 1, ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा के स्क्वायर और ये टू के प्लस वन लिखा है। अगर ध्यान से देखो तो ये के प्लस वन का होल स्क्वायर लिखा हुआ है, और अगर मैं राइट हैंड साइड में एन को के प्लस वन लिखता तो राइट हैंड साइड भी तो के प्लस वन का होल स्क्वायर आता। यस, यही आपका राइट हैंड साइड है। तो स्टेटमेंट क्या लिखेंगे कि इसका मतलब ये जो गिवन स्टेटमेंट है वो n is equal to k plus one के लिए भी सही है, यानी 1 के लिए सही था, हमने चेक कर लिया था, तो लिखेंगे so given statement is true for n is equal to k plus 1 also. आपने 1 के लिए प्रूफ किया, k के लिए मान लिया सही है, लेकिन जस्ट k प्लस 1 पे हम चेक किए तो सब पे सही है। So it is true for all the values of n, so it is true for all the values of n, all the values of n। ठीक है, ये तरीका है और सब क्वेश्चन का तरीका एक है। ये हुआ आपका फिफ्थ क्वेश्चन।